नमस्कार दोस्तों, welcome to swing trade. इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों Marksans pharma के बारे में। Marksans pharma में अभी क्या करना चाहिए, क्योंकि काफ़ी दिन पहले हमने एक बार वीडियो भी बनाया था, उसके बारे में चर्चा भी किया था और बहुत सारे फ्रेंड्स का क्वेश्चन है कि आपने Marksans pharma में लॉस बुक करके निकल गए क्या, तो इसके बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल बटन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। उस बेस पे आप एक स्टॉक का एनालिसिस देख सकते हैं टाइमली। ठीक है फ्रेंड्स, अगर फ्रेंड्स आप मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं, यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सअप करके मेरे साथ में ज़रूर जुड़ सकते हैं पर्सनली, क्योंकि अभी बहुत सारा स्टॉक है जो कि मतलब बहुत बढ़िया से वैल्यूएशन पर अभी STOCKMARKET में अवेलेबल है। ठीक है, तो ऐसा टाइम पे अगर आपके पोर्टफोलियो में अगर कोई भी गलत स्टॉक है तो वो स्टॉक को अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो इसी यही टाइम पे आपको पोर्टफोलियो अगर रिस्ट्रक्चर करेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा, क्योंकि STOCKMARKET में जिस हिसाब से अभी ऑफर चल रहा है तो गलत स्टॉक को निकाल के एक अच्छा सा स्टॉक को अगर आपका पोर्टफोलियो में लेके रख, रखेंगे तो आपको टारगेट भी अचीव हो जाएगा और आपका पोर्टफोलियो में भी रिस्ट्रक्शन भी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसीलिए यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में नंबर भी दिया हुआ है, तो ये नंबर को भी जरूर आप देख लीजिए फ्रेंड्स। ठीक है, इस हिसाब से आप मुझे व्हाट्सएप में पिन भी कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स, अगर Marksans pharma के बारे में बात करेंगे तो ये जो स्टॉक एक फार्मास्यूटिकल कंपनी के साथ में फार्मास्यूटिकल कंपनी है जो कि एक स्मॉल कैप कंपनी है, 2200 करोड़ का मार्केट कैप है। अगर स्टॉक का पी अभी देखेंगे 9.3 पी पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। अगर आरओसी के बारे में बात करेंगे कि बेहतरीन आरओसी है, 38.9% का आरओसी है। फ्रेंड्स, यहाँ पे प्रमोटर प्लेज का बात देखिए, यहाँ पे प्रमोटर प्लेज भी बिल्कुल नहीं है। और यहाँ पे डेट टू इक्विटी रेशियो देखिए 0.04% का डेट है और स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है 115 पे। फ्रेंड्स, हमारा पहला क्राइटेरिया हम हमेशा देखते हैं कोई भी स्टॉक में एंट्री लेने से पहले, आप सबको पता है जो पहले से STOCKMARKET में जुड़े हुए हैं, जो मेरा वीडियो रेगुलरली देखते हैं, उनको सबको पता है। तो हम जो क्या करते हैं, हम कोई भी स्टॉक को सिलेक्शन करते हैं उससे पहले अगर आरओसी उसका एबव 15 रहता है तो उस हिसाब से वो स्टॉक को पहला क्राइटेरिया। उसके बाद में हम देखते हैं लो डेट कंपनी होना चाहिए। कंपनी का अगर अगर ऊपर अगर ज़्यादा डेट रहता है तो हम उस स्टॉक में एंट्री नहीं लेते हैं, चाहे swingtrade के लिए हो चाहे लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो के लिए भी हो। ठीक है, लो डेट कंपनी में हम एंट्री लेते हैं। मिनिमम तो 0.5% बिलो रहना चाहिए उसका डेट। उसके बाद में स्टॉक में हम हमेशा फॉलो करते हैं, स्टॉक में प्रमोटर के पास में होल्डिंग अच्छा होना चाहिए, उसके साथ में प्रमोटर प्लेज नहीं होना चाहिए। प्रमोटर के पास में अगर प्लेज, प्रमोटर ने अगर प्लेज करा रखा है स्टॉक को, तो उस हिसाब से हम वो स्टॉक से दूर रहते हैं। मैक्सिमम जो इसमें अगर प्लेजिंग रहता भी है, मैक्सिमम 10% तक मैनेजेबल हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम 10% से ज़्यादा अगर प्रमोटर प्लेजिंग रहता है तो फिर वो स्टॉक में खतरा रहता है। ठीक है, उसके बाद में देखते हैं स्टॉक का वैल्यूएशन क्या है। स्टॉक ऑल टाइम हाई पे तो नहीं चल रहा है, ये सारे क्राइटेरिया देख के हम स्टॉक को सिलेक्शन करते हैं। अगर Marksans pharma में हम देखेंगे तो इस हिसाब से स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है 53 पे। अगर हम मार्केट कैप के बारे में बात करेंगे 2200, एक स्मॉल कैप स्टॉक है, हाई रिस्क स्टॉक है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे देखेंगे इसका क्वार्टरली रिजल्ट है 363 करोड़, सॉरी तीन सौ तिरसठ करोड़ का यहाँ पे सेल्स है, ठीक है, 363 करोड़ का यहाँ पे सेल्स है। तो सेल्स तो ठीक नजर आ रहा है, ठीक ठाक नजर आ रहा है। अगर हम यहाँ पे नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 48 करोड़ का एक नेट प्रॉफिट है जो कि बढ़िया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है नेट प्रॉफिट के हिसाब से अगर हम देखा जाए तो। अगर लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम बात करेंगे, जरूर यहाँ पे डिक्लाइन, अगर आप ये चीज को भी बोलेंगे, मैं बिल्कुल इसको हमें इग्नोर भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि डिक्लाइन आया है जो कि ईयर ऑन ईयर, अगर आप 59 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट था, इसमें 48 करोड़ का है, ठीक है, ईयर ऑन ईयर यहाँ पे डिक्लाइन जरूर नजर आया है, ठीक है। अगर हम लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम प्रॉफिट की बात करेंगे तो यहाँ पे 237 करोड़ का प्रॉफिट है, प्रॉफिट बेहतरीन प्रॉफिट है। अगर इसी हिसाब से अगर हम लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम बात करेंगे सेल्स के बारे में, 1403 करोड़ का सेल्स है, सेल्स भी बढ़िया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम यहाँ पे जाके देखते हैं यहाँ पे बैलेंस शीट में, बैलेंस शीट में अभी जो सितंबर का क्वार्टर में बैलेंस शीट में अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे 1055 करोड़ का यहाँ पे रिजर्व है, रिजर्व भी बहुत बढ़िया रिजर्व है, ठीक है, तो रिजर्व हाईएस्ट भी है। अगर यहाँ पे हम प्रमोटर का होल्डिंग की बात करेंगे, यहाँ पे 48% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, यहाँ पे एफआई के पास में two point nine five five nine percentage का होल्डिंग है, डीआई के पास में zero point four one percentage का होल्डिंग है, पब्लिक के पास में 48% का होल्डिंग है फ्रेंड्स, ठीक है। तो इसका जो डाटा है, डाटा मेरे हिसाब से कोई बुरा नहीं है। अगर हम लास्ट ट्रेडिंग सेशन के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे देखिए लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ये स्टॉक में 18 लाख क्वांटिटी यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है, यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया 10 लाख, मतलब 55% का डिलीवरी उठाया गया है, कि जबरदस्त डिलीवरी उठाया गया, ठीक है ना। जो लोग सोचते हैं कि पेनी स्टॉक को लेना है, पेनी स्टॉक में हमें 100% का गेन मिल सकता है, ये देखो ये स्टॉक में क्या है, ये स्टॉक में आपको कितना परसेंटेज का गेन मिल सकता है उसके बारे में भी हम बात करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। और जिन्होंने, जिनका मन में सवाल था कि मैं स्टॉक को सेल करके निकल गया, मैं अभी बताता हूँ, स्टॉक को बिल्कुल भी मैंने अपना पोर्टफोलियो में से नहीं निकाला। मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, कोई भी स्टॉक में अगर लेता हूँ ना तो वो स्टॉक का बिल्कुल मैं फंडामेंटल एनालिसिस करके लेता हूँ, और स्टॉक में अगर मैं बाई करने के बाद में 10% 20% नीचे भी आ जाता है, मुझे कोई भी तकलीफ नहीं है, क्योंकि मैं मैक्सिमम एक ही स्टॉक में 3 टू 5% इन्वेस्टमेंट करके चलता हूँ। अगर स्मॉल कैप स्टॉक है वहाँ पे कहीं पे 3% लेके चलता हूँ, जहाँ पे मुझे अच्छा लगता है स्टॉक 5%, 7%, 8% तक भी मैक्सिमम लेके चलता हूँ। लेकिन आप कोई भी स्टॉक आप ले रहे हैं ना तो मैक्सिमम 5% तक रखिए, नहीं तो 3% अगर आप लेके चलेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टॉक आपका पोर्टफोलियो में ज़्यादा रहेगा तो उसमें आपको क्या है कि प्रॉफिट भी बढ़िया से आएगा, क्योंकि नंबर ऑफ स्टॉक अगर आपका पोर्टफोलियो में ज़्यादा होता है हर एक महीने में 2-4 स्टॉक का प्रॉफिट आ जाएगा। लेकिन आप बोलेंगे कि अभी तो ऐसे महीने में तो एक महीना हो गया हमारा प्रॉफिट नहीं आया। फ्रेंड्स इसीलिए मैं बोलता हूँ कभी कभी मार्केट कंसोलिडेशन में रह सकता है, अगर हमेशा जिस टाइम पे मैं शुरुआत में वीडियो बना रहा था उस टाइम पे हमेशा एक्साइटमेंट में हर कोई बोलता था बढ़िया चल रहा है STOCKMARKET, ऐसे ही मतलब हर एक महीने में हमें बीस परसेंट तीस परसेंट मिल रहा है, ऐसे ही चलता रहेगा। ऐसा कभी होता नहीं है, जो हम सोचते हैं ना हमेशा, ऐसा कभी होता नहीं है, ठीक है ना। तो इसीलिए मैं हमेशा भी बोलता हूँ कभी भी STOCKMARKET में बोरोइंग मनी इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। क्यों मैं बोलता हूँ? इसी चीज़ के लिए तो बोलता हूँ। अगर कोई बोरोइंग मनी से STOCKMARKET में इन्वेस्टमेंट किया होता आज तो फंस गया होता ना। मेरा एक चचेरा भाई है, वो खुद बोल रहा था कि STOCKMARKET में अगर आप बोलते हो कि साल में थर्टी परसेंट गेन करना कोई बड़ी बात नहीं है, वो हो सकता है अगर swingtrade करके, तो फिर मैं तो ऐसे ही करूँगा, मैं लोन ले लेता हूँ, लोन लेके मैं STOCKMARKET में इन्वेस्टमेंट करूँगा, तो यहाँ से मुझे लोन में सेवन एट परसेंट का वहाँ पे देना है इंटरेस्ट, और यहाँ पे मुझे बढ़िया सा गेन मिल जाएगा थर्टी परसेंटेज का, तो फिर मेरा तो ट्वेंटी परसेंट बच गया। तो वहाँ पे मैं हमेशा इस चीज़ का पहले तो बोल देता हूँ कि नहीं, बोरोइंग मनी से हमें इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, हमारे पास में जो सरप्लस मनी है वही इन्वेस्टमेंट करेंगे। कभी कभी ऐसा हो सकता है कोई भी स्टॉक में एक साल का कंसोलिडेशन रह सकता है, हमें बिल्कुल इग्नोर नहीं करना है। आप आईटीसी को देख रहे हैं ना, आईटीसी क्या खराब स्टॉक है? कुछ भी खराब नहीं है, फंडामेंटल सुपर है, लेकिन फिर भी वो कुछ दिन से तो कंसोलिडेशन रहा ना। आपके सामने और एक एग्जाम्पल है, H D F C M C को देख लीजिए, उसमें भी ऐसा ही सिचुएशन है। तो हम क्या करेंगे, H D F C M C को सेल करके निकल जाएंगे? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो मेरा पोर्टफोलियो में अभी भी ये स्टॉक मेरे पोर्टफोलियो में है, ठीक है, मैं अभी तक भी सेल नहीं किया हूँ, लेकिन जो एंट्री लेना चाहते हैं उनके लिए सुनहरा मौका है, क्योंकि स्मॉल कैप स्टॉक है। जब मार्केट जब गिरता है ना, जब थाउजेंड पॉइंट टू थाउजेंड पॉइंट गिरता है मार्केट, जब लार्ज कैप स्टॉक भी गिरता है, तो वहाँ पे ये स्मॉल कैप स्टॉक बुरी तरीके से पिटाई हो जाता है इनके ऊपर, ठीक है। तो इसीलिए अभी ये मौका होता है जब जहाँ पे स्टॉक स्पेसिफिक हो जाइए, ठीक है। ये स्टॉक में करेक्शन आ चुका है, ये स्टॉक को अगर आप अपना पोर्टफोलियो में लेके चलेंगे, देखिए कितना परसेंटेज का गेन मिल सकता है। ऐसा हो सकता है ये टू थ्री वीक्स में आपको गेन दे देगा, ऐसा हो सकता है सिक्स मंथ्स भी लग सकता है, ठीक है। अगर पहला टारगेट के बारे में हम बात करेंगे ना फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए, यहाँ से आप लिए तो यहाँ पे पहला टारगेट आपका कितना परसेंटेज का गेन रहता है, देखिए फोर्टी फाइव परसेंटेज का पहला टारगेट है, ठीक है। जहाँ पे एक साल भी लग जाए फिर भी दुख नहीं है, फोर्टी फाइव परसेंटेज का गेन मिल रहा है। अगर वही एक साल में अगर यहाँ पे ये टारगेट अचीव हो गया आपका नाइन्टी सेवन का टारगेट, तो फिर बहुत बढ़िया सा गेन है, बल्ले बल्ले है। फिर उसके बाद में यहाँ पे देखिए, यहाँ से लिया आपने तो यहाँ पे आपका नाइन्टी सेवन का टारगेट आप लेके चलिए, तो ये स्टॉक में आपको एट्टी परसेंटेज का गेन मिल सकता है। अगर एक साल में भी ये टारगेट आपका अचीव हो गया पहला टारगेट, तो बहुत बढ़िया है। अगर सेकंड टारगेट भी एक साल में अचीव हो गया तो बहुत बढ़िया है। अगर एक साल से दो साल भी लग जाए, मेरे हिसाब से कोई बुरा नहीं है, फंटास्टिक स्टॉक है, कोई भी इसमें तकलीफ नहीं है। लेकिन मेरा एक डिस्क्लेमर है, कोई भी स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, आप खुद का फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह कर लीजिए और सलाह के बेसिस पे आप इन्वेस्टमेंट कीजिए। मेरा कहने पे आपको ओनली सीखना है, यहाँ पे स्टडी की पर्पज़ से मैं वीडियो बनाया हूँ, यहाँ पे कोई इन्वेस्टमेंट का पर्पज़ से नहीं हूँ, ठीक है। आप स्टडी कर लीजिए, आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर पूछ लीजिए, उसी बेसिस पे आप स्टॉक को कंसिडर कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है।
लेकिन अगर आपका कोई भी स्टॉक में कोई क्वेरी चाहिए, आपको अगर कोई तकलीफ है, कुछ भी आपको STOCKMARKET में कोई भी क्वेरी के लिए आप मेरे से ये व्हाट्सअप नंबर में मेरे साथ में ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हैं। तो मुझे जितना पता है, मैं मेरा एक्सपीरियंस के बेस पे मैं आपको ज़रूर हेल्प करने की कोशिश करूँगा फ्रेंड्स, ठीक है। अगर वीडियो में अभी तक बने हुए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करने के साथ में फ्रेंड्स के साथ में भी वीडियो को जरूर शेयर कीजिए, ताकि वो STOCKMARKET में भी बढ़िया सा गेन ले सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।